Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास एट का चैप्टर नंबर एट, जो कि इस क्लास का सबसे आखिरी चैप्टर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह बिना देरी के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? आपको पता है 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता है 25 जनवरी, यानी कल मनाया गया था राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। ठीक है, 25 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? राजस्थान पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं, ये 30 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यटक किसे कहा जाता है? देखिए, पारिभाषिक रूप से, यानी आपको हर चीज की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो पर्यटक किसे कहा जाता है? पर्यटक वो व्यक्ति होता है जो किसी अन्य स्थान पर किसी भी कारणवश, चाहे वो घूमने के लिए आया हो, चाहे वो व्यावसायिक किसी कार्य के लिए आया हो, अस्थायी रूप से कहीं रहता है और उसके पश्चात वापस अपनी जगह लौट जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है? पर्यटक कहा जाता है। वो व्यक्ति जो किसी अन्य स्थान पर कुछ समय के लिए अस्थायी रूप से रहता है, तत्पश्चात पुनः लौट जाता है, पर्यटक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में आने वाले कितने पर्यटक राजस्थान में पर्यटन का चयन करते हैं? भारत में आने वाले कितने पर्यटक राजस्थान में पर्यटन का चयन करते हैं? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये दो बार पहले भी एग्जाम में आ चुका है, तो इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। राजस्थान में हर तीसरा पर्यटक आता है, यानी भारत में अगर तीन पर्यटक आते हैं तो उसमें से एक पर्यटक राजस्थान में आता है। तो इसका अर्थ समझ सकते हैं कि राजस्थान के लिए ये उद्योग कितना इंपॉर्टेंस रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विदेशी पर्यटकों को भारत की ओर आकर्षित करने के लिए कौन सा कार्यक्रम तैयार किया गया है? विदेशी पर्यटकों को भारत की ओर आकर्षित करने के लिए कौन सा कार्यक्रम तैयार किया गया है? क्या कहते हैं उसको? उसको कहा गया है अतुल्य भारत। अतुल्य भारत नाम से एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है हमारी भारत सरकार के द्वारा, जो विदेशी पर्यटकों को भारत की ओर आकर्षित कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में पर्यटक को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान में पर्यटन विकास निगम की स्थापना की गई थी, वो किस वर्ष की गई? राजस्थान पर्यटन विकास निगम जो है उसकी स्थापना किस वर्ष की गई, जिसको शॉर्ट में आरटीडीसी भी कहा जाता है, क्या है? उन्नीस सौ उन्यासी में, 1979 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कौन से नारे लगाए जाते हैं? राजस्थान में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कौन से नारे लगाए जाते हैं? तो कौन कौन से नारे हैं ये देखिए। देखिए ये आ, कुछ नारे तो ऐसे होते हैं जिनको जैसे आ, साल के अकॉर्डिंग उनको विशेष नारा दे दिया, भाई इस साल ये नारा प्रेफरेंस में रहेगा। तो 1978 में ढोला मारू रहा था, फिर 1993 में और 2019 में भी जो अभी चल भी रहा है, पर अभी तक चल रहा है पधारो म्हारे देश, 2008 में रंगीलो राजस्थान, 2016 में जाने क्या दिख जावे, है ना, और सुरंगा राजस्थान, राजस्थान पधारी आदि जैसे नारे रेगुलर लगाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का पर्यटन का प्रतीक क्या है? राजस्थान का पर्यटन का प्रतीक क्या है? ये एक स्लोगन है जिसका, जिसको कहा गया भारत का अतुल्य राज्य, या ना in the incredible state of India. ये राजस्थान का पर्यटक का प्रतीक भी है और ये स्लोगन भी है, भारत का अतुल्य राज्य, the incredible state of India. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर्यटकों को सुविधा के लिए राजस्थान को अलग अलग पर्यटक मंडलों में बांट दिया गया है। इनमें सबसे ज्यादा पर्यटक किन मंडलों में आते हैं? पर्यटकों को सुविधा के लिए राजस्थान को अलग अलग पर्यटकों की सुविधा के लिए, पर्यटक जो हैं उनकी सुविधा के लिए राजस्थान को अलग अलग पर्यटक मंडलों में बांट दिया। उसमें सबसे ज्यादा जो पर्यटक आते हैं वो किस मंडलों में आते हैं? तो उनका क्या क्या नाम है? उनका नाम है जयपुर आमेर मंडल, मरु सर्किट और मेवाड़ सर्किट। इन तीन सर्किटों में सबसे ज्यादा पर्यटक आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पर्यटक स्थलों को सामान्यतः कितने भागों में बांटा जाता है? राजस्थान के पर्यटक स्थलों को सामान्यतः कितने भागों में बांटा जाता है? कितने भागों में बांटा जाता है? ऐतिहासिक, भौगोलिक और धार्मिक पर्यटन स्थलों में इनको बांटा जाता है। तीन भागों में बांटा जाता है। कौन-कौन से? ऐतिहासिक पर्यटन मंडल, भौगोलिक पर्यटक स्थल और धार्मिक पर्यटक स्थल के तौर पे इनको बांटा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल कालीबंगा व पीलीबंगा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? देखिए कालीबंगा के बारे में आपने बहुत सुना होगा और पीलीबंगा भी है, तो ये किस जिले में स्थित है? राजस्थान के किस जिले में स्थित है ये? ये स्थित है हनुमानगढ़ के अंदर। कहाँ पर? हनुमानगढ़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल आहड़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल आहड़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये किस जिले में स्थित है? यह है उदयपुर के अंदर। उदयपुर के अंदर आहड़ स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल बैराठ राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? जो प्रसिद्ध बैराठ आप जानते हैं, जिसको आपने इतिहास में बहुत पढ़ा है, राजस्थान की किस ज़िले में स्थित है ये? ये जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल गणेश्वर राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? जो गणेश्वर स्थल है वो राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? वो है आपके सीकर के अंदर। राजस्थान के सीकर ज़िले में गणेश्वर राजस्थान के सीकर ज़िले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल हवा महल, आमेर का किला और जंतर मंतर राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो ये आप बहुत अच्छे से परिचित हैं कि ये कहाँ पे हैं, सभी जानते हैं ये सब जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल विजय स्तंभ राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल विजय स्तंभ राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? ये चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है। चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ स्थित है। इसी तरीके से जो प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल कीर्ति स्तंभ है, वो राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो जो कीर्ति स्तंभ है, वो भी चित्तौड़गढ़ के अंदर, चित्तौड़गढ़ के अंदर ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल कुंभलगढ़ का किला राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? कुंभलगढ़ का जो किला है किला है, वो राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो वो किसमें है? राजसमंद के अंदर है। कुंभलगढ़ का जो किला है, वो राजसमंद के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल सज्जनगढ़ का किला और सिटी पैलेस राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? सज्जनगढ़ का किला और सिटी पैलेस जो है, वो राजस्थान के किस ज़िले में है? वो है उदयपुर के अंदर। ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल मेहरानगढ़ का किला राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? मेहरानगढ़ का किला राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो किस ज़िले में है? जोधपुर के अंदर है ये। मेहरानगढ़ का किला कहाँ है? जोधपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल सोनारगढ़ का किला राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? सोनारगढ़ का किला राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो ये कहाँ पे है? ये जैसलमेर के अंदर स्थित है। ठीक है? इनके आप नोट्स बना लीजिए। बेस्ट है कि एक पेज उठाइए और इनको इनके प्लेस के हिसाब से इनको मेंशन कर लीजिए उस पेज पे तो आपको ज़्यादा आसानी से याद हो पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। जयसमंद, फतेह सागर, पिछोला, उदय सागर आदि जो झीलें हैं और शिल्पग्राम किस राजस्थान के ज़िले में स्थित है? राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है ये? ये है उदयपुर के अंदर। आपको पता है ये झीलों की नगरी कहा जाता है उदयपुर? वो क्यों कहा जाता है? वो ऐसे ही थोड़ी कहा जाता है। बहुत सारी झीलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
प्रसिद्ध नक्की झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध नक्की झील है वो राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो वो है आपके सिरोही के अंदर। प्रसिद्ध नक्की झील जो है राजस्थान के सिरोही जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुष्कर झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये तो हम सभी परिचित हैं, पुष्कर झील बहुत कॉमन है, है ना। पुष्कर झील आपके अजमेर में स्थित है, है ना। और, और क्या है, राजस्थान की राजस्थान राजसमंद जो झील है राजस्थान के किस जिले में स्थित है? राजसमंद झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये क्वेश्चन भी आया हुआ है और उसमें बच्चे क्या करते हैं, राजसमंद झील के नाम से घबरा जाते हैं कि राजसमंद झील अगर राजसमंद में होती तो पूछा नहीं जाता, इसलिए राजसमंद पे कभी वो टिक नहीं करते, जबकि ये राजसमंद के अंदर ही होती है। तो एक्स्ट्रा दिमाग बिल्कुल मत लगाइए, राजसमंद झील राजसमंद के अंदर ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चूलिया और मेनाल जलप्रपात राजस्थान के किस जिले में स्थित है? चूलिया और मेनाल जलप्रपात जो काफी फेमस भी हैं, राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं ये? ये चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रणथंभौर का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? रणथंभौर का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये तो हम सभी जानते हैं, ये सवाई माधोपुर में है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यह है बिना मात्रा का शहर यानी अलवर। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? अलवर के अंदर स्थित है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी विहार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी विहार जो है राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये है आपके भरतपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय मरु उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? राष्ट्रीय मरु उद्यान जो है राजस्थान के किस जिले में है ये? ये जैसलमेर और बाड़मेर में है। मरु का मतलब क्या है? रेगिस्तान, है ना। रेगिस्तान से संबंधित होता है ना मरु। तो मरु उद्यान जो है कहाँ पे होगा? जैसलमेर बाड़मेर जैसे एरिया में ही हो सकता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल नदी के किनारे स्थित चंबल अभ्यारण्य में किन जीवों को संरक्षण दिया गया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंबल नदी के किनारे जो चंबल अभ्यारण्य जो है किन जीवों को संरक्षण दिया गया है? जैसे सरिस्का अभ्यारण्य है, वहां पे आपको बाघों को रिजर्व किया गया है, वहां बाघों को संरक्षण दिया गया है। उसी तरह के जो चंबल अभ्यारण्य है वहां किन जीवों को संरक्षण दिया है? वहां पर मगरमच्छों और घड़ियालों को संरक्षण हेतु ये बनाया गया है। क्या है? यहाँ पे मगरमच्छों और घड़ियालों हेतु संरक्षण दिया गया है। तो बच्चों इस ये चैप्टर अभी भी काफी बाकी है, तो इसको सेकंड पार्ट में कंप्लीट करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।